चलो। तो बच्चों लास्ट मैंने आपको डीमैट के बारे में बताया था, जहाँ पे सिक्योरिटीज को डिजिटल फॉर्म में रखा जाता है। तो जैसे पुराने जमाने में घर में चिट्ठी आती थी, अब ईमेल और व्हाट्सएप मैसेज आते हैं तो अब चिट्ठी का जमाना खत्म हो गया। वैसे ही इन ओल्डन डेज़ कंपनीज़ जब आपको शेयर्स देती थी तो वो एक कागज़ का सर्टिफिकेट आपको देती थी, बट अब सर्टिफिकेट नहीं होता, अब डिजिटल फॉर्म में आपको शेयर मिलता है। What it just like your DigiLocker, वहाँ पे टेंथ की मार्कशीट आपकी ज़रूर पड़ी होगी, but it is in digital form. Which form? Digital form. आप किसी के साथ शेयर कर सकते हैं तो झटपट शेयर हो जाता है वो। What it clear? तो वैसे ही शेयर्स भी अब डिजिटल फॉर्म में मिलते हैं। और कहाँ पे जमा होते हैं ये? डीमैट अकाउंट में। Demat account is just a digital record of all your share. और कहाँ पे ओपन होता है? दो ऑर्गेनाइजेशन बताए थे, एनएसडीएल एंड सीडीएसएल। आप डायरेक्ट वहाँ अकाउंट नहीं खुलवाते, आपके ब्रोकर का वहाँ पे पहले अकाउंट खुलता है, फिर वो अपने अंदर आपको वहाँ पे रजिस्टर करा लेता है, और उस केस में ब्रोकर को बोला जाता है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट। What it? चलिए तो अब चलते हैं आगे। अंजलि जी कुछ पूछना चाहती हैं? Mic was unmuted.
No sir.
अब शेयर को ट्रैक कैसे किया जाता है? तो बच्चों ये आपके वर्कबुक में कॉम्पोजिशन आपको नजर आ रहा होगा। मैं आपको एक एक करके ये सारी इंफॉर्मेशन से अवगत कराऊँगा। तो सब लोग अपनी अपनी वर्कबुक ओपन कर लें झटपट, और हर इंफॉर्मेशन का मतलब क्या है, वील बी सीइंग दिस. तैयार हैं सब लोग बच्चों? तो सबसे पहले बीएसई कोड, जैसे आपका स्कूल में एनरोलमेंट नंबर होता है ना चिल्ड्रन, वैसे ही कंपनीज का एक एनरोलमेंट नंबर होता है, और इस एनरोलमेंट नंबर को हम क्या बोलते हैं? कोड बोलते हैं। गॉट इट? तो जैसे आपके स्कूल में आपका एक एनरोलमेंट नंबर, एक रोल नंबर होता है, जैसे बोर्ड में एक रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, जैसे हर गाड़ी का एक नंबर होता है, चाहे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल हो चाहे नॉन इलेक्ट्रिक हो। कुछ non electric vehicle, sorry electric vehicles होती हैं जिनका रजिस्ट्रेशन जरूरी नहीं है, बट हर कंपनी को एक न्यूमरिक पहचान दी जाती है स्टॉक एक्सचेंज में, and that is known as companies code. ये बीएसई क्यों लिखा है? क्योंकि ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का ट्रैकर है। अगर एनएसई पे होता तो यहाँ पे एनएसई लिखा होता। कोड दोनों जगह फर्क होंगे बच्चों, आई रिपीट, कोड दोनों जगह फर्क होंगे। अगर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में आपका शेयर बाय सेल हो रहा है आपकी कंपनी का तो code will be different, national stock exchange में तो code will be different. It's just like that. आपने यूपी से व्हीकल खरीदा तो कार में यूपी 32, यूपी 70, यूपी 41 ऐसे होगा, बट दिल्ली से गाड़ी खरीदी और रजिस्ट्रेशन दिल्ली में कराया तो it will start with DL. Madhya Pradesh में खरीदा तो एमपी, महाराष्ट्र में खरीदा तो एमएच, लाइक दिस. समझ में आ गया पक्का? चलिए, देयर आफ्टर कंपनी का एक शॉर्ट नेम होता है चिल्ड्रन, तो एजीज लॉजिस्टिक्स इस कंपनी का नाम है। ये कल दैट इज इवनिंग में स्टॉक मार्केट जब बंद हुआ तो ये शेयर कितने में क्लोज हुआ? प्रीवियस क्लोज का मतलब क्या होता है आपको ये भी लिखना पड़ेगा। येस्टरडेज price at the end of the day. Sir yesterday's price at the end of the day का मतलब कल स्टॉक मार्केट ऑपरेशंस जब बंद हुए तो सो कॉल्ड ये किस प्राइस पे शेयर क्लोज हुआ और ये कैलकुलेट कैसे होता है? It's very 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 simple. पहले तो बच्चों आपको ये बात याद रखनी पड़ेगी, हमारा जो स्टॉक मार्केट है वो सवेरे नौ बजे खुल जाता है और शाम को कितने बजे बंद होता है? साढ़े तीन बजे। बट कुछ बच्चे यहाँ पे बोलेंगे सर आपकी इंफॉर्मेशन में हमको थोड़ा सा डाउट हो रहा है, बिकॉज हमने सुना है कि ये नौ बजे नहीं खुलता, ये कितने बजे खुलता है? नौ पंद्रह पे, और ये तीन बज के पचास मिनट पे सर बंद होता है। और कुछ बच्चे तो यहाँ तक बोलेंगे कि ये तीन बज के पचास मिनट पे नहीं, ये एक्चुअली तीन बज के सत्तावन मिनट पे बंद होता है। अब सबकी इंफॉर्मेशन, सबकी नॉलेज अपनी जगह पे ठीक है। ये है बच्चों स्टॉक मार्केट के ऑफिशियल टाइमिंग्स जिनमें बाइंग और सेलिंग की जाती है। जो टॉप थर्टी कंपनीज होती हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में और जो टॉप फिफ्टी कंपनीज होती है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में, सिर्फ उनको स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट बाय सेल करने की परमिशन होती है। मतलब सर, मतलब ये है कि आप किसी बहुत बड़े ऑडिटोरियम में फंक्शन अटेंड करने जा रहे हैं जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट भी आ रहे हैं, तो नौ से नौ पंद्रह एंट्री ब्लॉक रहेगी नॉर्मल पब्लिक की, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट का प्रोटोकॉल वहाँ पे चलेगा और किसी को आने जाने की परमिशन नहीं होगी। सवा नौ बजे normal public can enter. I repeat children, सवा नौ बजे से नॉर्मल पब्लिक कैन एंटर। तो nine to nine fifteen is called as the opening phase. I repeat children, इस समय को क्या बोला जाता है? Opening phase. क्या होता है इस टाइम पे, मैं आपको ये भी अभी एक्सप्लेन कर दूँगा, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये होता है बच्चों ओपनिंग फेज। यहाँ पे थोड़ी सी इकोनॉमिक सप्लाई होती है, कैसे अप्लाई होती है I let you know in the next two minutes talk of mind. यहाँ पे बच्चों ओपन प्राइस आपको नजर आ रहा होगा हंड्रेड एंड सेवेंटी सेवन रुपीज मिला बच्चों, मिला। चलिए ये हंड्रेड एंड सेवेंटी सेवन रुपी कैसे कैलकुलेट हुआ, यहाँ पे लगती है भरपूर इकोनॉमिक्स। कैसे, I am letting you know, not to worry. सबसे पहले समझ लें कि कल की क्लोजिंग प्राइस हंड्रेड एंड सेवेंटी एट रुपी फिफ्टी फाइव पैसे कैसे आई। साढ़े तीन बजे मार्केट बच्चों दस मिनट के लिए बंद होती है। कितने मिनट के लिए? दस मिनट के लिए। What it clear? उस दस मिनट में कैलकुलेट होती है क्लोजिंग प्राइस। कैसे कैलकुलेट होती है?
3 PM to 3:30 PM के बीच में चिल्ड्रन जो भी हाईएस्ट प्राइस होगा प्लस जो भी लोएस्ट प्राइस होगा, हम उसे डिवाइड करेंगे टू से। किससे डिवाइड करेंगे चिल्ड्रन? टू से। Highest price divided by lowest price. शायद आपने मीन का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा नाइन टेंथ में, एवरेज का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा। तो जो भी हमारा क्लोजिंग प्राइस डिसाइड होता है children, it is decided like this. तीन से साढ़े तीन के बीच में किसी भी कंपनी का शेयर हाईएस्ट किस दाम पे बिका और लोएस्ट किस दाम पे खरीदा बेचा गया है, उसको टू से डिवाइड कर देंगे तो आपका क्लोजिंग प्राइस आ जाएगा। कल that is मान लीजिए मंडे था तो मंडे को ये बोलेंगे टुडेज क्लोजिंग और ट्यूसडे को बोलेंगे कल की क्लोजिंग, क्योंकि भाई ट्यूसडे मंडे के बाद आता है। तो लोगों को समझ में आ गया कैसे क्लोजिंग प्राइस निकलता है। अब यहाँ पे मार्केट तीन तीस पे जब बंद हो गया, कंप्यूटराइज कैलकुलेशंस होते हैं, तीन से साढ़े तीन के बीच में जो भी हाईएस्ट और लोएस्ट प्राइस है कंप्यूटर झटपट इसको ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर देगा, ऐसा प्रोग्राम बनाया गया है। और अब मार्केट तीन चालीस पे फिर स्टार्ट होगा, I repeat तीन चालीस पे फिर स्टार्ट होगा अगले दस मिनट के लिए बच्चों, अगले दस मिनट के लिए। जो लोग शेयर खरीदना चाहते थे बट नहीं खरीद पाए क्योंकि मार्केट बंद हो गया साढ़े तीन पे, और जो बेचना चाहते थे बट नहीं बेच पाए, तीन चालीस से तीन पचास के बीच में इसी प्राइस पे अगर वो चाहते हैं तो ट्रेड हो जाएगा, वरना बाइंग सेलिंग नहीं हो पाएगी, वो अपना ऑर्डर कैंसिल करके कल फिर ट्राई करेंगे। तो it's just like that current day booking of Indian Railways. आपको ट्रेन का टिकट कराना था बट टाइम निकल गया, लास्ट मोमेंट पे आपका प्रोग्राम कंफर्म हुआ कि भाई हाँ हमें ट्रैवल करना है, you went to the railway station, अभी ट्रेन को आने में मान लीजिए दो घंटा है, डेढ़ घंटा है, तो लास्ट टू आवर्स के अंदर करंट रेलवे बुकिंग हो जाती है। सर तो पता कैसे लगता है रेलवे को कि ट्रेन में जगह है कि नहीं? इसीलिए तो आजकल टीटी अंकल को टैबलेट दे दिए गए हैं जो डिजिटली कनेक्टेड है। टीटी अंकल डेटा फीड कर लेते हैं कि दिल्ली से ट्रेन चली और कोलकाता जा रही है, लेट अस से प्रयागराज सिटी होते हुए, और आपको प्रयागराज इलाहाबाद सिटी से वो ट्रेन बोर्ड करनी है, मतलब ट्रेन पे चढ़ना है, तो टीटी अंकल अपडेट कर देंगे भाई इस कोच में पांच, इस कोच में चार, इस कोच में तीन सीट खाली है। तो करंट अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंगली आप तुरंत झटपट रिजर्वेशन करा लेंगे और ट्रेन एक घंटे बाद आएगी, आप बोर्ड कर जाइएगा। गॉट it? But उस केस में आपकी मन चाही बर्थ आपको नहीं मिलेगी, जो खाली होगी वही मिलेगी। तो यहाँ पे भी साढ़े तीन पे बाजार क्लोज हुआ, क्लोजिंग प्राइस डिसाइड हो गया one hundred seventy eight rupee fifty five पैसे। जिसको खरीदना है इसी प्राइस पे खरीदेगा, जिसको बेचना है इसी प्राइस पे बेच पाएगा। तो कोई अगर एक सौ अस्सी रुपए में बेचना चाहता था, सॉरी कोई अगर 175 में खरीदना चाहता था, सॉरी, अब बाइंग सेलिंग कितने में होगी? 178.55। तो ये आखिरी के 10 मिनट उन लोगों को एक तरह का आप बोल सकते हैं सर्विस या बेनिफिट दिया गया है कि अगर आप ट्रेड नहीं कर पाए थे तो इस प्राइस पे कर लें। So meaning of yesterday's close and how it is calculated mathematically, सबको समझ में आ गया पक्का? अब जैसे कॉमर्स का बच्चा अकाउंटेंसी पढ़ता है तो क्या सोचता है, पिछले साल का closing stock will be current years opening stock by default, जो कल बचा थर्टी फर्स्ट मार्च को, आज एक अप्रैल को वही ओपनिंग होगा। स्टॉक मार्केट में ऐसा नहीं होता बच्चों कि कल का क्लोजिंग प्राइस आज का ओपनिंग प्राइस है, फर्क है कि नहीं दोनों में? तो सर ये ओपनिंग प्राइस कैसे निकलता है? Top thirty companies Bombay stock exchange and top thirty companies national stock exchange, इनके लिए नौ से सवा नौ के बीच में ओपनिंग प्राइस कैलकुलेट हो जाती है। बाकी कंपनीज के लिए इसके अगले पंद्रह मिनट में क्या होता है, मैं आपको एक लॉजिक बताता हूँ चिल्ड्रन, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे लगता है कॉन्सेप्ट ऑफ मार्केट इक्विलिब्रियम। ये आपको माइक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़ने का भरपूर मौका मिलेगा कि मार्केट इक्विलिब्रियम एक्चुअली होता क्या है। ध्यान से मेरी बात सुनिएगा चिल्ड्रन, ध्यान से। हाउ टू जज द ओपनिंग प्राइस। मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ, X Y Z limited is a company. क्या नाम है बच्चों कंपनी का? एक्स वाई जेड लिमिटेड। समझ में आ गया? अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे हम लिख लेते हैं serial number, demand for the share in the market, then supply and then price. समझ में आ गई बात? You are also suppose to draw this data. अब मान लेते हैं कि नौ बजे से सवा नौ बजे तक के बीच में बच्चों इस कंपनी के शेयर पे छह ट्रेड हुए। कितने ट्रेड हुए? छह। पंद्रह हजार शेयर्स लोग खरीदना चाहते हैं, सत्रह हजार शेयर्स लोग बेचना चाहते हैं at a price of ninety five. Fourteen thousand shares लोग सो कॉल्ड खरीदना चाहते हैं, ग्यारह हजार शेयर्स लोग बेचना चाहते हैं at a price of ninety six. सत्ताईस हजार शेयर्स लोग खरीदना चाहते हैं और बाईस हजार शेयर्स लोग बेचना चाहते हैं at a price of ninety eight.
Thereafter children 32,000 shares लोग खरीदना चाहते हैं एंड 35 लोग बेचना चाहते हैं at a price of 94। 8,000 shares लोग खरीदना चाहते हैं और 6,000 लोग बेचना चाहते हैं at a price of 101। 12,000 shares people wish to buy and 14,000 people wish to sell at a price of 92. सबको इतनी कहानी समझ में आ गई? लॉजिक बताइए बच्चों, सब्जी मंडी में 15,000 pieces of apple people want to buy, but ठेले वाला, फल वाला 17,000 पीस रखे बैठा हुआ है, कितने पीस बिक पाएँगे? 15,000। कॉमन सेंस की बात है भाई, खरीदार जो खरीदना चाहेगा उतने ही तो बेचोगे, जब उसी मुँह में ठूस दोगे, ले जाओ ले जाओ, फल बहुत अच्छा है। Then children 14,000 piece लोग खरीदना चाहते हैं, बट बेचारे दुकानदार के पास कुल 11,000 पीस ही है, कितनी चाहत लोगों की पूरी हो पाएगी? 11,000 पीसेस की। 27,000 पीस संतरा लोग खरीदना चाहते हैं, बट शॉपकीपर के पास सिर्फ 22,000 है। What it? तो कितने पीस बिक पाएँगे एक्चुअली में? 22,000। Are people understanding this और नॉट? आप बाजार गए 4 जीन्स खरीदने के लिए, शॉपकीपर के पास 9 पड़ी हुई हैं, तो आप 4 खरीद लेंगे, बट अगर शॉपकीपर के पास कुल एक पीस है तो क्या आप 4 खरीद पाएँगे? नो। तो सर क्वांटिटी कौन सी डिसाइड होती है? भाई आपको इतनी देर में पता लग गया होगा। 15 और 17 में कम क्या है बच्चों? 15। 11 और 14 में कम क्या है? 11। 27 और 22 में कम क्या है? 22। समझ गए सर लॉजिक। क्या लॉजिक चल रहा है? क्या है लॉजिक? अरे जो कम होगा वही बिकेगा। 32,000 पीस बॉल पॉइंट पेन बाजार में है, खरीदार की चाहत जो है, जो वो खरीदना चाहते हैं। दुकानदार के पास 35,000 पीस बॉल पॉइंट पेन है। How many pieces would be sold children? 32,000। 8,000 piece ball point pen लोग खरीदना चाहते हैं, मार्केट में 6,000 पीस अवेलेबल है, लोग कितना खरीद पाएँगे children? Very good. And, uh, so called 12,000 piece लोग खरीदना चाहते हैं, बाजार में 14,000 है, लोग कितना खरीदेंगे? 12,000। अब आप मेरे को बताइए हाईएस्ट क्वांटिटी कौन सी नजर आ रही है आपको? 32,000 चिल्ड्रन। और इसका प्राइस क्या है? 92। तो यहाँ पे लिखेंगे ट्रेडेड क्वांटिटी। क्या लिखेंगे बच्चों? ट्रेडेड क्वांटिटी। हाँ 94, सॉरी नो इश्यूज। तो बच्चों जिस प्राइस पे हाईएस्ट क्वांटिटी ट्रेड हुई, that price is called economics की भाषा में इक्विलिब्रियम और स्टॉक मार्केट की भाषा में ओपनिंग प्राइस। तो बोलेंगे कि शेयर 94 रुपए पे खुला है। कितने पे खुला है? 94 पे। तो सर इससे फायदा क्या होता है? मार्केट के सेंटिमेंट्स पता लगते हैं कि मेजोरिटी लोग इस शेयर को सवेरे सवेरे कितने में खरीदना चाहते हैं, 94 कुछ ऐसा कि सावन के महीने में सबसे ज़्यादा भीड़ बच्चों किस तरह के टेंपल में होती है? शिव जी के टेंपल में। और अगर आपको भीड़ से डर लगता है तो साईं बाबा के मंदिर चले जाइए। थर्सडे को सबसे ज़्यादा भीड़ कहाँ होती है बच्चों? साईं बाबा के मंदिर में। और अगर आपको भीड़ से डर लगता है तो शिव जी के मंदिर में चले जाइए। ट्यूसडे, सैटरडे सबसे ज़्यादा भीड़ कहाँ मिलेगी आपको? हनुमान जी के टेंपल में। और अगर भीड़ से डर लगता है तो चर्च चले जाइए। संडे को सबसे ज़्यादा भीड़ कहाँ मिलेगी आपको? चर्च में। गॉट it clear और अगर भीड़ से डर लगता है तो संडे को गुरुद्वारे चले जाइए। फ्राइडे को सबसे ज़्यादा भीड़ कहाँ मिलेगी आपको? मस्जिद में। अगर आपको भीड़ से डर लगता है गॉट it clear तो आप जय माता दी के मंदिर में चले जाइए। समझ में आई बात की नहीं? और अगर वेडनेसडे को आपको लग रहा है कि सबसे ज़्यादा भीड़ सो कॉल्ड माता के मंदिर में होगी तो उस दिन जाके नमाज़ पढ़ लीजिए। लॉजिक समझा? मेरी पुरानी कहावत है ना एक, कि भाई जो इंसान हर दिन मंदिर जा रहा है मतलब वो हिंदुइज्म फॉलो कर रहा है। जो मजार पे जा रहा है, मस्जिद पे जा रहा है नमाज़ पढ़ने, वो इस्लाम फॉलो कर रहा है। जो चर्च जा रहा है, वो क्रिश्चियनिटी फॉलो कर रहा है। जो गुरुद्वारे जा रहा है, वो सिखिज्म फॉलो कर रहा है। और जो हर जगह जा रहा है, ये फाइनेंस वाला है सर, ये कॉमर्स वाला है। ये हर जगह फोकट में जहाँ खाने की जुगाड़ है, वहाँ कूद जा रहा है। समझ में आई बात कि नहीं? तो डिमांड एंड सप्लाई का प्रिंसिपल, कौन सा प्रिंसिपल? डिमांड और सप्लाई का। समझ में आया? तो मेरे कोई भी गेस्ट है, अगर वो ट्यूसडे को अपने घर में डिनर पे बुलाते हैं ना, तो मैं नहीं जाता, वही घास फूस खिलाएँगे। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? So what is the opening price children? The price at which highest quantity gets traded is known as the opening price. और ये है इकोनॉमिक्स का मार्केट इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट। तो understood how economics is applicable in finance. तो at a particular point of level of education children, subjects become interdisciplinary. समझ में आ गई बात? तो झटपट इसको लिख लें।
सर कभी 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 होता है कि शेयर जैसे ही खुलता है वो अपर सर्किट लग जाता है।
हाँ बोलिए। हाँ अभी वो भी बताऊँगा सर्किट वर्किट क्या होता है। What it clear? जब प्राइस एक एस्टिमेटेड हाइक से ज़्यादा बढ़ने लगता है, घर में जब करंट ज़्यादा लगने लग जाता है तो अपने आप एमसीबी गिर जाती है और इलेक्ट्रिक सप्लाई शॉर्ट आपका अप्लायंस ना हो जाए तो बंद हो जाती है। Is that clear? तो मान लीजिए कि आज लोग पहले से तड़े हुए हैं, पहले से तैयार है, ये शेयर तो खरीदना ही खरीदना है, तो डिमांड बहुत ज़्यादा है। What it clear? दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गया। अब क्या लगता है हमारे स्टॉक एक्सचेंज के ऑपरेटर्स को? कुछ बाज़ार में घपला चल रहा है, तो इसको ट्रेड करने से बंद कर दो आज। तो उसको बोलते हैं अपर सर्किट लगना, लोअर सर्किट लगना। ये सर्किट्स होते हैं सेफगार्ड करने के लिए। तो जैसे घर में लोग एमसीबी लगाते हैं ना, तो वैसे यहाँ पे स्टॉक मार्केट में सर्किट लगता है। ये सर्किट का कॉन्सेप्ट हमारे देश में 2001 में आया था, इसके पहले इंडिया में ऐसा कुछ नहीं था। तो अभी भी ये मार्केट बहुत नया है, काफ़ी चीज़ें सीखने के लिए है। लॉजिक समझ में आ गया? चलिए बी क्विक समझाएँगे, अभी सर्किट की बात करेंगे हम लोग।
आगे चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट। हाई और लो कैसे डिसाइड होता है? आज नौ या नौ पंद्रह जो भी आप बोलना चाहें से लेकर तीन तीस तक शेयर हाईएस्ट किस प्राइस पे बिका चल रहा है, that is known as daily high. और आज शेयर सो कॉल्ड नौ या नौ पंद्रह से लेकर तीन तीस तक सबसे कम कितने में बिका, that is known as आज का लोएस्ट प्राइस। इससे एक कहानी और पता लगती है, and the story is called as DPR. I repeat children, the story is called as DPR, daily price range. Daily इस शेयर में कितना उतार चढ़ाव है। तो अगर आपने इसकी स्टडी ठीक से कर ली तो आप ये जान जाएँगे कि अगर शेयर डेली दो चार परसेंट बढ़ रहा है या घट रहा है, मतलब आप इसमें पैसा लगा के दो चार परसेंट तक कमा सकते हैं। गॉट it clear? तो ये जज करने में हेल्प करता है। Closing price I have told you, आज का क्लोज भी ऐसे ही कैलकुलेट होगा। आज तीन से साढ़े तीन के बीच में हाईएस्ट ये किस प्राइस पे बिका और लोएस्ट किस प्राइस पे बिका, उसका एवरेज निकाल लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा चिल्ड्रन, आज का क्लोजिंग प्राइस। समझ में आ गया? And same formula is being applied है children, same formula. Then what is the meaning of volume और ट्रेड्स? वॉल्यूम का मतलब टोटल कितने नंबर ऑफ शेयर्स बाय या सेल किए गए। इससे क्या पता लगता है सर? मान लीजिए कंपनी के टोटल दस हजार शेयर्स बाजार में है, कितने बच्चों? दस हजार, और जिसमें से आठ हजार एक सौ अट्ठावन share, I repeat eight thousand one hundred fifty eight shares आज लोगों ने बाय सेल किए, तो मतलब buying selling is very frequent. I repeat, buying selling is very frequent. इससे पता लगता है कि स्टॉक की बाइंग सेलिंग अगर बहुत फ्रीक्वेंट है तो this share has a high liquidity. आप भी अगर आज इसे खरीद लें तो कोई फंसने वाली बात नहीं है, आपको भी कस्टमर इजिली कल को मिल जाएगा when you wish to sell this. समझे कि नहीं समझे? देयर आफ्टर ट्रेड्स का मतलब टोटल कुल कितने नंबर ऑफ ऑर्डर्स, या लेमन लैंग्वेज में बोले कितने लोग बाइंग सेलिंग करने आए, तो दो सौ पचपन, ये कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं रखता। Then multiple groups are there to which the company shares belong children. This share belong to who, which group? Group B को बिलोंग करता है। ग्रुप बी के शेयर्स थोड़े ग्रुप ए से नीचे और ग्रुप सी से बेटर होते हैं। ग्रुप ए में तो आपका रिलायंस, टाटा ये सब आ जाता है, ग्रुप बी उससे नीचे वाला होगा। PE have been told to everybody, price earning ratio जितना छोटा होता है उतना अच्छा होता है बच्चों। And then we have what is named as market capitalisation. इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना है? 348 करोड़ रुपए, और टोटल इस कंपनी की कैपिटल 500 करोड़ है। मतलब टोटल पैसा 500 करोड़ रुपए लगा हुआ है, जिसमें प्रमोटर्स ने भी कुछ लगाया होगा। और इस समय मार्केट वालों का, लोगों का, कॉमन पीपल का कितना पैसा लगा इसमें? 348। तो मतलब majority outsiders have invested money. जो कंपनी के प्रमोटर्स हैं उनकी हिस्सेदारी हार्डली 30% की है, 70% पैसा लोगों ने लगाया हुआ है। और एक साल में ये शेयर कितना ऊपर और नीचे गया, that is known as 52 week high और लो। तो if I से कि आज शेयर का प्राइस एक सौ चौरासी रुपए है और एक साल के अंदर इसका हाईएस्ट 404 है, तो खरीद लेना चाहिए, because अगर एक साल के अंदर 404 हुआ है तो फिर इसके यहाँ तक जाने की उम्मीद है। बट अगर यहाँ पे ओपनिंग प्राइस लगभग तीन सौ नब्बे रुपए होती तो मैं आपको वार्न करता कि गलती मत करिए इसको खरीद के, क्योंकि इसको बहुत ऊपर जाने की अब उम्मीद नहीं है। But presently available at 184 के आसपास, 177 एंड ऑल, और एक साल में हाईएस्ट कितना गया? 404। तो अब इसमें ऊपर जाने की उम्मीद बहुत ज्यादा है और नीचे आने की कंपेरेटिवली कम है। तो आप अगर डेली बाइंग सेलिंग करते हैं, जिसको इंट्राडे बोलते हैं, कि आज खरीद के आज ही बेच दो, इसको अपने डीमैट में ट्रांसफर कराने में आप इच्छुक नहीं है। अगर आप इस तरह के ट्रेडर हैं तो आपके लिए 52 वीक हाई लो देखना एंड बच्चों आज की प्राइस देखना becomes very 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 important as such. तो इस तरह से ये पूरा ट्रैकर ट्रैक किया जाता है। समझ में आई बात की नहीं? तो you can say कि भाई stock trading is not an easy game. कुछ लोग हैं गैम्बल करते हैं, सट्टे की तरह उसको खेलते हैं, बट वो सब भाई किस्मत है, बढ़ा तो भाई प्रॉफिट हो जाएगा, नहीं बढ़ा तो निपट जाओगे। तो जैसे अभी recently I started investing money in H D F C defence. अभी हम म्यूचुअल फंड्स के ऊपर आएँगे तो और बताऊँगा। तो मैंने स्टार्टेड इन्वेस्टिंग तो मैंने देखा भाई डिफेंस का करियर अभी तीन चार पांच साल इंडिया में बहुत अच्छा है, बट उसके बाद कंपटीशन बढ़ जाएगा तो रिटर्न्स होंगे, बट उतने ज्यादा नहीं जितने अभी तीन चार साल होंगे। तो अभी तीन चार साल हम बहुत ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रिक बाइक, आज जिन्होंने प्रोडक्शन प्लांट स्टार्ट किया वो बहुत पैसा कमा रहे हैं, तीस हजार चालीस हजार की इलेक्ट्रिक बाइक होती है, एक एक लाख में बेचते हैं। But ten years down the line बच्चों, क्या वो कंपनीज इतना पैसा कमाएँगी? नो। तो अगर आप आज ओला का शेयर खरीदते हैं तो कमाई ज्यादा हो जाएगी, बट दस साल बाद कमाई होगी बट उतनी ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि तब मार्केट में बहुत प्लेयर्स होंगे, प्रॉफिट will be down. तो आज मोनोपोली चल रहा है, आने वाले टाइम में परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट हो जाएगा। तो जिसने पहले दिन मोमोज का ठेला लगाया मोहल्ले में, जितना मोमोज कमाया उस समय बेचकर पैसा कमाया, उतना आज नहीं कमा पाएँगे क्योंकि मार्केट में कंपटीशन बढ़ गया है। तो तनिष्क ने दस साल पहले, पांच साल पहले बहुत पैसा कमाया, बट अब हर गली मोहल्ले में, छोटे छोटे शहर में कल्याण ज्वेलर्स और ब्लू स्टोन ये सब खुल गए हैं। तो अब तनिष्क का कंपटीशन बढ़ गया, तो profit levels have gone down basically. तो understood children how the tracker is observed basically. चलिए अपडेट कर लीजिए फास्ट।
So let's continue further to this children. सबको यहाँ तक की कहानी समझ में आ गई। Previous close, open, high, everything have been told on this. Group P, market cap, सब कुछ बता दिया आपको। सो, बच्चों मान लीजिए कि यहाँ पे एक स्टोरी अगेन है। आप जुलाई 2008 में है। During the later half of the 12th month period for which data have been provided, Sensex has shown a lot of volatility. ये क्या होता है सर? अंग्रेजी का एक वर्ड होता है children, that is known as fluctuating और फ्लक्चुएशन। तो अंग्रेजी का फ्लक्चुएशन फाइनेंस की भाषा में वॉलेटिलिटी बोला जाता है, which has been derived from the word volatile, नाजुक। सो, पाँच शेयर्स का परफॉर्मेंस आपके सामने मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। Volatility derived from the word volatile and English में इसका मतलब होता है फ्लक्चुएटिंग। इतना आप लिख लें और आपके सामने कंटेंट तुरंत आने वाला है। लिख दीजिए फास्ट, वेरी क्विकली। चलिए अब यहाँ पे बच्चों ग्राफ, इसको लाइन ग्राफ बोलते हैं बेसिकली। आपके सामने ये बना हुआ है, नजर आ रहा है सबको? चलिए अब यहाँ पे कितने तरीके की कंपनीज हैं children? Are petroleum sector, technology sector, gas, automobile and steel. तो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है ये जो स्टील कंपनी है इसका शेयर 500 से 1000 के बीच में ऊपर नीचे जा रहा है। गैस और कार वालों का लगभग ये 700 से लेकर बारह तेरह सौ तक ही जा रहा है। और ये जो आपकी IT company है ये 1500 से 2000 के बीच में नाच रही है प्राइस। और जो आपका पेट्रोलियम है ये 2000 से सत्ताईस अट्ठाईस सौ तक भी चला गया। सो, किस कंपनी के शेयर प्राइसेस में आपको जंप हाई नजर आ रहा है? आप बोलेंगे सर ये कैसे बताएँगे, सारे सेक्टर्स तो अलग अलग हैं। तो मान लीजिए किसी कंपनी के शेयर की फेस वैल्यू दस रुपए थी and over the period of two years आज उसकी मार्केट प्राइस पंद्रह सौ हो गई। कितनी हो गई चलो? पंद्रह सौ रुपए, ठीक है। और किसी कंपनी का फेस वैल्यू शेयर का एक हजार था और आज उसकी जो मार्केट प्राइस है that is around let us से बाईस हजार रुपए। तो आप ये नहीं बोल सकते कौन सा ज्यादा बढ़ा कौन सा कम बढ़ा, आपको देखना पड़ेगा कितने नंबर ऑफ टाइम्स बढ़ा। दस रुपए वाला शेयर बढ़ के पंद्रह सौ हो गया, कितना हो गया? How many times children? एक सौ पचास गुना, समझ गए? और ये एक हजार वाला बाईस हजार हो गया, how many times? Twenty two times. तो you cannot see twenty two thousand and fifteen hundred to decide कि जंप किसमें ज्यादा है। नहीं तो कुछ बच्चों को लगेगा कि जंप सो कॉल्ड ज्यादा जो हमको नजर आ रहा है सर इसमें नजर आ रहा है। Is it so children? ये डेढ़ सौ गुना बढ़ा है और ये सिर्फ बाईस गुना बढ़ा है। तो कहाँ पे ग्रोथ ज्यादा है चिल्ड्रन? इस कंपनी के शेयर में जो हंड्रेड एंड फिफ्टी टाइम्स बढ़ा या इस कंपनी के शेयर में जो बाईस गुना बढ़ा?
150 times is showing more growth और 22 times is showing more growth? 150 times. तो we can't say कि जिसका प्राइस 2000 से 2800 है उसमें ग्रोथ ज्यादा है या जिसका 500 से 1000 उसमें ग्रोथ ज्यादा है। हो सकता है टी स्टील का फेस वैल्यू ही दस रुपए हो और आर पेट्रो का फेस वैल्यू ही चार सौ रुपए हो। तो चार सौ वाला चला गया लगभग ट्वेंटी एट हंड्रेड और दस रुपए वाला चला गया लगभग नाइन हंड्रेड। तो भाई दस रुपए वाला अगर नौ सौ तक चला जाएगा तो आप बोलेंगे the growth is ninety times, और चार सौ वाला अगर अट्ठाईस सौ तक चला गया तो ग्रोथ is seven times. तो should you only see the graph की जो ऊपर है वो ज्यादा फायदेमंद, जो नीचे वो कम फायदेमंद? बिल्कुल भी नहीं। तो मान लीजिए आपके दो दोस्त हैं, एक का वजन 42 केजी है और एक का 102 केजी है, तो भाई आप ज्यादा सेफ्टी एंड सिक्योरिटी किसके साथ रहने में महसूस करेंगे? 42 वाले के साथ। इसके अंदर हवा भरी है सर, पता लगा गिर गया तो उड़ भी नहीं पाएगा, तो अवॉइड किया जाए। ये एक कुंटल से ऊपर है, भारी है, कहीं हमारे ऊपर गिर गया तो हमारी सर कब्र बन जाएगी साइड में, तो हम इसके साथ दोस्ती करेंगे। तो कभी भी आप किसी कंपनी का शेयर का प्राइस देखकर नहीं पता लगा सकते कि वो बेटर है या poor, until unless when you do multiple comparisons. Okay, चलिए मूविंग अहेड। तो यहाँ पे आपको एक अप्रोच नजर आ रही है बच्चों, अर्निंग पर शेयर मिला बच्चों, अर्निंग पर शेयर मिला सेवेंटी वन रुपीज सिक्सटी फाइव पैसा, fifty eight point nine three, seventy eight point one four, one zero five point five six and fifty three point one two. किस कंपनी का ईपीएस सबसे ज्यादा है चिल्ड्रन?
तो
आर पेट्रो का। और रिलायंस पेट्रोलियम मत बोल दीजिएगा, पता लगा मुकेश अंबानी जी कॉपीराइट का केस कर दें कि आपने कैसे हमारा नाम यूज कर लिया। तो आर पेट्रोलियम की कमाई सबसे ज्यादा है बच्चों, तो इसकी डिविडेंड देने की उम्मीद भी सबसे ज्यादा होगी। There after market cap किसका सबसे ज्यादा नजर आ रहा है बच्चों आपको? ये है one seven four two five four, एक लाख चौहत्तर हजार, ये है फिफ्टी थ्री थाउजेंड, लगभग एक लाख, लगभग तीन लाख। तो whose market cap is more? R Petro, मतलब आर पेट्रो में इन्वेस्टमेंट सबसे ज्यादा है। बट अगर हम बात करते हैं पीई की, तो पीई की क्वालिटी क्या थी बच्चों? छोटा पीई अच्छा होता है कि बड़ा पीई? छोटा पीई। सबसे छोटा पीई किसका है चिल्ड्रन? एम गैस का पीई सबसे छोटा है, कितना है? टी स्टील चिल्ड्रन ten point eight, ten point eight. तो सबसे छोटा पीई टेन पॉइंट एट इनका है, तो इसके हिसाब से ये अच्छा है। बट इनका अर्निंग पर शेयर लगभग इनसे आधा है। तो भाई अगर आप डिविडेंड कमाने में इंटरेस्टेड हो, शेयर बेच के कमाने में नहीं, तो you should go for R Petro. But अगर आप शेयर बेच के कमाने में इंटरेस्टेड हो, you should go for टी स्टील तो it's just like that कि अगर आपको प्रॉपर्टी से किराया कमाना है, क्या कमाना है? किराया। ऐसी लोकेलिटी में खरीदे जहाँ पे लोग ज़्यादा रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी को खरीदना चाहते हो। बट अगर आप प्रॉपर्टी का किराया खाने में इंटरेस्टेड नहीं है बट आपको प्रॉपर्टी बेच के पैसा कमाना है तो सबर्ब्स में कहीं लैंड परचेज कर ले। समझ में वहाँ किराएदार तो नहीं मिलेगा बट लैंड के बायर्स आपको कल को मिल जाएँगे। पीपल अंडरस्टूड तो आपको टैक्सी चलवानी है, क्या मर्सिडीज खरीदेंगे? नो no, जितना पैसा गाड़ी में लगेगा उतना फेयर भी नहीं आने वाला। तो आप वैगन are Alto खरीद लें सही होगा। बट अगर अपने लिए कार खरीदनी है चलाने के लिए तो you should buy the best one और जिसमें एयर बैग नहीं होता। सर कोई बात नहीं उसमें आगे सात सौ छियासी एक माता की मूर्ति एक साईं बाबा नींबू मिर्चा उड़ते हुए हनुमान जी टांग देंगे सब ठीक हो जाएगा। एयर बैग की कोई ज़रूरत नहीं है। So choice is your children कब टाटा स्टील खरीदना चाहिए और कब आर पेट्रो खरीदना चाहिए। 52 वीक हाई और लो। 52 वीक हाई और करंट मार्केट प्राइस आपको भी नज़र आ रहा होगा। एक छोटा सा होमवर्क दे रहा हूँ जिसको आप अभी अभी करेंगे। कंपेयर करके बताइए बच्चों, किसका 52 वीक हाई और करंट प्राइस सबसे ज़्यादा क्लोज है? चलो एक गलती हो गई, जरा ठीक कर लें लोग। थोड़ा सा गड़बड़ देख लिया था, आँखों का धोखा। 10.6 is the lowest P तो जो बातें मैंने टी स्टील पे बोली हैं, वो आप किस पे लगाएँगे? एन गैस पे। सॉरी वो ध्यान नहीं दिया, एक डिजिट देख लिया वेरी सॉरी चलिए होमवर्क कंप्लीट कर लिया होगा सबने अभी अभी। तो किसका करंट प्राइस और 52 वीक हाई सबसे कम गैप शो कर रहा है बच्चों? टी स्टील का 52 वीक हाई है 969 और करंट प्राइस है 728 अच्छा ठीक है। तो लगभग दो सौ रुपए के आसपास मतलब थर्टी परसेंट। तेरह सौ छियासी हाँ ये तो गैप अच्छा खासा है। सत्रह सौ और इक्कीस सौ चालीस, चार सौ। मेरे को तो आईटेक लग रहा है। देखें एक बार। इक्कीस सौ चालीस माइनस सत्रह सौ चौतीस, चार सौ छह अपॉन सत्रह सौ चौतीस, हंड्रेड। चलन here the gap is लगभग ट्वेंटी थ्री परसेंट। एन गैस में जो है thirteen eighty six point nine और आठ सौ चौदह। तो ये सेवेंटी परसेंट का गैप है। टी स्टील में बच्चों 728 और 969 241 ये लगभग 33 परसेंट का गैप है। और आर पेट्रो में 2093 और बत्तीस बावन 1159 पचपन परसेंट का गैप है। ये क्लियर ना गैप हम कैसे निकाल लें? हम हाई प्राइस और करंट प्राइस का डिफरेंस निकाल कर डिवाइड कर रहे हैं। Difference upon current price into hundred और एम कार जो है, इनका हाई प्राइस है बारह सौ बावन और छह सौ सत्रह।
102 का गैप है। बताइए बच्चों, सबसे ज़्यादा गैप कहाँ पे नज़र आ रहा है? एम कार में। तो अगर कमाना चाहते हैं एक साल के अंदर लगभग, उम्मीद है एम कार आज 617 का है। पिछले एक साल में अगर ये बारह तक गया था, इतिहास अपने आप को दोहराता है बहुत बार, माइट बी पॉसिबल कि ये फिर से बारह पे जाए। कितना कमा लेंगे बच्चों? डबल कर लेंगे पैसा साल भर के अंदर। अच्छा साल में नहीं गया, दो साल में भी गया, तो दो साल में पैसा डबल, पचास परसेंट का रिटर्न देके जाएगा। और लोग जवाब क्या दे रहे थे मेरे को? टी स्टील, इसमें गैप कितना है सर? Thirty three percent. तो करंट प्राइस और हाई प्राइस जब आप देखते हैं तो आपको एडवांटेज ये मिलता है। लो प्राइस के बहुत करीब कौन है चिल्ड्रन? एम कार। ये अपनी लोएस्ट प्राइस के आसपास ट्रेड हो रहा है, तो ऊपर जाएगा तो बहुत कमा के दे जाएगा। तो अगर within an year short term trade करके अर्न करना चाहते हैं, you should invest in M car. Long term चाहिए तो भाई टी स्टील ज्यादा रिटर्न तो नहीं देगा, थोड़ा स्टेबल लग रहा है, कमाई है, बहुत ज्यादा आनंद फानन में नहीं कमा पाएँगे क्योंकि गैप बहुत ज्यादा नहीं। तो आप कैलकुलेट कर लीजिए जो हमने गैप कैलकुलेट किया, it is difference upon current price into hundred, we get these calculations. Difference किस चीज में कैलकुलेट किया ये भी बता दूँ आपको बच्चों, हाई प्राइस और करंट प्राइस में। क्विकली पुट इट, चलिए। सो लेट्स प्रोसीड फर्दर. इन सब के बारे में ज्ञान दे दिया आपको काफी, तो ये बातें सबको क्लियर हो गई children that investing in share is a high risk high gain proposition, more pains more gains. तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि performance of the stock and company you should study. अगर किसी का शेयर आपने देखा कि पिछले वन मंथ में सो कॉल्ड लगभग 25% ग्रो हो गया, मतलब साल भर में ये ग्रोथ कितनी दे देगा? 300%। भाई एक महीने में अगर 25% बढ़ा तो मतलब 12 महीने में 300% बढ़ेगा। But moral of the story is this, देख तो ले कि इनका प्रॉफिट कितना है, तो इनकी वेबसाइट पे लॉग इन करिए, इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखिए, इनका प्रॉफिट कितना है, लोन वगैरह कंपनी ने कितना लिया है, ये सही में इतना परफॉर्म कर भी रही कि नहीं। तो पता लगा कि कंपनी की जो ग्रोथ है प्रॉफिट की वजह से या प्रॉफिट में जो ग्रोथ है चिल्ड्रन, इट इज जस्ट और जस्ट फोर परसेंट, बट इनका शेयर कितना बढ़ता है? पच्चीस परसेंट। ये फ्रॉड टाइप की अर्निंग है, लोग इस पे बेटिंग कर रहे हैं, गैम्बलिंग कर रहे हैं, जुआ खेल रहे हैं, पब्लिक को पागल बनाया जा रहा है। तो कृपया करके इन बातों में फंसना नहीं है। But yes, if you see that company's profit is rising by 18% to 28%, 18 से 28% प्रॉफिट में ग्रोथ आ रही है, तब अगर 20-25% बढ़ रहा है तब भी ठीक है। बट प्रॉफिट जो होता है चिल्ड्रन वो कितना होता है, सॉरी किस बेसिस पे होता है? एनुअल। और यहाँ पे एनुअल कितना उम्मीद लगा के बैठे हम लोग?
तो सर कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता है अट्ठाईस परसेंट और शेयर बढ़ रहा है तीन सौ परसेंट तो भी तो फर्जी हो गया। नहीं, फर्जी इसलिए नहीं हुआ because ये डेटा आपको मिलेगा in the month of June, जब कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ऑडिट हो चुके हैं, चेक हो चुके हैं। और ये जो ग्रोथ आपने देखी, this is only for the month of July, but इसके पहले ऐसा कभी भी नहीं था। तो मतलब कंपनी ने अच्छे प्रॉफिट जब रिपोर्ट किए तो लोगों का अट्रैक्शन बढ़ा इस कंपनी के शेयर को खरीदने का, इसलिए इसका भाव एक महीने में पच्चीस परसेंट बढ़ गया। बट पिछले पाँच साल का ट्रैक जब आपने देखा इस कंपनी के शेयर का, तो आपको लग रहा है एट परसेंट के आसपास ही इसका भाव बढ़ रहा है, ज्यादा नहीं बढ़ रहा। तो ठीक है, ये कंपनी अच्छी लग रही है क्योंकि अभी-अभी इन्होंने अपने एनुअल रिजल्ट्स लोगों को बताए जिसमें प्रॉफिट बहुत अच्छा रिपोर्ट किया गया, इसलिए share prices have gone up to so much large extent. बातें समझ में आ रही है इसके ऊपर से उड़ गई? पक्का नहीं? अभी कुछ ही कुछ समझना है, पूरा समझना भी नहीं है आपको। बट आपने कहा चलो दो महीना वेट कर लेते हैं। दो महीना वेट आपने किया, महीना आ गया सितंबर। अब जुलाई में तो 25 परसेंट की ग्रोथ थी, बट अगस्त और सितंबर जब आपने देखा तो आपको जो ग्रोथ नजर आ रही है it is only twelve percent. तो आपको लग रहा है हाँ ये स्टॉक थोड़ा ठीक चल रहा है, ये उस समय तो थोड़ी ज्यादा ग्रोथ दिखा रहा था क्योंकि तुरंत तुरंत रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए थे। I repeat, तुरंत तुरंत रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए थे। जैसे आपका भी टेंथ का ट्वेल्थ का रिजल्ट जब आता है बोर्ड का, तो उस हफ्ते के खर्चे बहुत ज्यादा होते हैं, भाई मिठाई उठाई आ रही है घर में, गेस्ट आ रहे हैं, but over the period of time क्या उतना खर्चा होगा? नहीं होगा, वापस से कम हो जाएगा। तो आप लॉन्ग टर्म ग्रोथ देखें तब शेयर में लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करें। अगर शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट करना है आपको, आज इन्वेस्ट किया महीने दो महीने के लिए, तो फिर आप लॉन्ग टर्म ग्रोथ देख के ना इन्वेस्ट करें, then you should see the short term growth. तो जिस तरह की आपकी इन्वेस्टमेंट होगी उस तरह की ग्रोथ देखिए। दो महीने के लिए पैसा लगाना चाहते हैं तो चेक करिए पिछले सात आठ महीने में क्या ग्रोथ थी, बस समझ लीजिए उतनी ग्रोथ आपको मिलेगी। ओके <coughs> समझ में आ गया? बट अगर आप दो चार साल के लिए पैसा लगाना चाहते हैं तो चेक करिए पिछले दस साल में कंपनी ने क्या ग्रोथ दी है, आपको उतनी ही ग्रोथ मिलेगी। अंडरस्टूड? तो कोविड के टाइम पे बच्चों मान लीजिए ग्लैक्सो जैसी कंपनी थी जिसका प्रॉफिट 1200 परसेंट हो गया। कितना? दो महीने के अंदर इनका प्रॉफिट 1200 परसेंट बढ़ गया। बट कोविड में ऐसे हुआ, आपने पिछले टेन इयर्स का इनका डेटा देखा और ट्रेंड जो आपको नजर आ रहा है प्रॉफिट बढ़ने का, that was only 24 percent. तो ये जो 1200 परसेंट बढ़ा है ये शॉर्ट टर्म में बढ़ा है, तो जब तक कोविड चलता रहेगा ये ग्रोथ होती रहेगी, बट जैसे ही खत्म होगा ये ग्रोथ कम हो जाएगी। तो अगर आपको शॉर्ट टर्म इन्वेस्टिंग करनी है, लगा दीजिए एक लाख रुपए, दो महीने के अंदर हो सकता है आपका एक लाख एक लाख दस हजार हो जाए। तो एक महीने में कितना कमाया? पांच हजार। बारह महीने में अगर कैलकुलेट करें तो कमाई कितनी हो गई? साठ हजार। एक लाख पे साठ हजार कितने परसेंट होता है चलन? तो आपकी ग्रोथ सिक्सटी परसेंट की है। बट अगर आप ये सोचें कि ग्लैक्सो का शेयर खरीदें और दस साल बाद बेचेंगे तो भाई आपको रिटर्न चौबीस परसेंट मिलेगा, साठ परसेंट फिर नहीं मिलेगा। नहीं समझे बात को? समझ में आ गया? समझ में आ गया? किसी गेस्ट से बदला निकालना चाहते हैं तो रसगुल्ले को माइक्रोवेव में गर्म करके उनको खिला दीजिए। गॉट it clear क्योंकि अंदर से बहुत गर्म होगा वो। तो लॉजिक अंडरस्टूड वेल तो I also had my many investments Covid period में उनकी ग्रोथ चिल्ड्रन सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ परसेंट थी। अब उनकी ग्रोथ नीचे होके अठारह उन्नीस परसेंट पे आ गई है। क्योंकि अब जब कंपनी को रैम्पेंट प्रॉफिट ही नहीं है तो लोग उतनी अट्रैक्टिव उतनी अग्रेसिव बाइंग कर ही नहीं रहे हैं। तो जब मारुति की गाड़ी 1983-84 में लॉन्च हुई थी बच्चों एक एक कार पे डीलर का प्रॉफिट 100 परसेंट था। 47,300 रुपीस की कार हुआ करती थी and dealer used to sell it around 88,000 around 90,000 around 95,000 rupees children why sir इतना महँगा क्यों? Demand was very high supply was very less दो दो तीन तीन साल की वेटिंग थी। तो डीलर ने अपने नाम पे दस गाड़ियाँ खरीद ली। अब आपको अगर तुरंत चाहिए बेटी की शादी में दहेज देने के लिए तो भाई डबल पैसा दीजिए। बट आज क्या कोई भी कार डीलर इतना पैसा कमाता है? नो because अब ढेर सारी कंपनीज़ आ गई। तो उस समय मोनोपोली था। अब परफेक्ट कंपटीशन हो गया। ढेर सारी कंपनीज़ आई, एक जगह बुकिंग हाई है, आप जहाँ अवेलेबल है वहाँ जाके खरीद लेंगे। तो अब तो डीलर फ़ोन करता है, सर ले जाइए, दस हज़ार रुपए डिस्काउंट भी दे देंगे आपको। बट उस समय डिस्काउंट तो कुछ भी नहीं था। तो वैसे ही शेयर के साथ भी होता है। जब बरसात का सीज़न आएगा तो रेनकोट का प्राइस बढ़ जाएगा। मार्च, अप्रैल, सॉरी, अगस्त के महीने में बच्चों गोदरेज कंपनी का शेयर खरीद लो। सर फ़ायदा क्या? अगस्त, सितंबर, अक्टूबर बरसात का मौसम, मच्छर वच्छर का प्रकोप ज़्यादा, डेंगू वगैरह का, लोग बीमार पड़ेंगे तो रोल ऑन खरीदेंगे तो रोल ऑन की सेल बढ़ जाएगी। सेल बढ़ेगी तो प्रॉफिट बढ़ेगा। और जिन लोगों के पास शेयर है वो क्या सोचेंगे? चलो बढ़िया है, प्रॉफिट बढ़ रहा है कंपनी का, हमें कंपनी ज़्यादा डिविडेंड देगी। ये उनकी सोच है। जिनके पास शेयर नहीं है सोच तो उनके पास भी यही है, बट शेयर उनके पास नहीं है। बट अगर वो डिविडेंड कमाना चाहते हैं तो वो हमारे आपके पास आएँगे जिन्होंने गोदरेज का शेयर खरीदा हुआ है। रोल ऑन आता है ना गोदरेज कंपनी का, हाँ गुड नाइट का भी आता है, गॉट it. तो गुड नाइट कंपनी का शेयर खरीद लीजिए। तो अब आपको पता है कि शेयर खरीदने वाले लोग आएँगे, तो जुलाई में शेयर खरीद लो और अक्टूबर नवंबर में बेच दो। बट अगर आपने नवंबर के बाद बेचा तो आपको वो ग्रोथ नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि अब attraction to buy has gone down. How? Deepawali आ गई, बम पटाखा बजा मोहल्ले में, धुआँ उड़ा, सारे के सारे मच्छर सुसाइड हो गए, आत्महत्या कर लिए या मर गए। तो अब आपका शेयर खरीदने के लिए क्या लोग उतने ही अग्रेशन से आपके पास आएँगे? नहीं आएँगे। तो बेस्ट टाइम किस चीज़ को कब खरीदने का है? जो कंपनी विंटर गारमेंट्स बनाती है, इनका शेयर खरीदिए अक्टूबर के महीने में और फरवरी में बेच दीजिए, तो आप पैसा कमा लेंगे। बट अगर मार्च में इनका शेयर खरीद के सितंबर में बेचेंगे तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई है ही नहीं, क्योंकि उस समय इन कंपनीज़ का धंधा चौपट रहता है, इनका प्रोडक्ट बिकता नहीं, इनका प्रॉफिट बढ़ता नहीं, प्रॉफिट बढ़ेगा नहीं तो इनकी डिविडेंड बांटने की जो कैपेसिटी होगी लोगों की नज़रों में बहुत गिर जाएगी। जब गिर जाएगी तो क्या आपसे कोई शेयर खरीदेगा? नो। बिस्लरी का शेयर खरीदना है, फरवरी में खरीदो और नवंबर में बेच दो। क्यों सर? मिनरल वाटर की डिमांड बढ़ेगी। गर्मी के सीजन में बहुत ज्यादा मिनरल वाटर लोग खरीदते हैं। अब लोगों ने देखा भी ये सेल बढ़ रही है इस कंपनी की, तो इसका प्रॉफिट भी बढ़ेगा, ये अच्छा डिविडेंड देगी कल को अपने शेयर होल्डर्स को। मेरे पास है, आपके पास शेयर नहीं है, तो आप मेरे से शेयर खरीदने आएँगे बच्चों, क्या मैं सस्ते में बेचूँगा? नहीं बेचूँगा। सो पीपल अंडरस्टूड, ये सब टेक्निकल एनालिसिस का पार्ट होता है। और जब आप कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखते हैं तो वो फंडामेंटल एनालिसिस होता है। So investment is different from speculation. कुछ लोग सट्टे की तरह इन्वेस्ट करते हैं, खरीद लो गोल्ड साठ हजार रुपए का दस ग्राम है, कल को बढ़ेगा तो बेच देंगे। अकल लगाकर सोच समझ के खरीदिए। I repeat, अकल लगाकर सोच समझ के खरीदिए। जब स्टॉक मार्केट का परफॉर्मेंस बढ़ रहा होता है बच्चों, तो लोग रिस्क नहीं लेते और शेयर्स में पैसा लगाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तरक्की ज्यादा है। कैसे ज्यादा है सर? यहाँ डाइवर्सिटी है। आप IT company का शेयर खरीद सकते हो, पेट्रोलियम कंपनी का ले सकते हो, गैस कंपनी का ले सकते हो, टेलीकॉम कंपनी का ले सकते हो, बट गोल्ड तो सिर्फ और सिर्फ चल रहा है एक ही वैरायटी है, एक ही वैरायटी है। तो जब आपको बैंक्वेट हॉल में चार सौ रुपए में ब्यूफे मिल रहा है, क्या आप चार सौ रुपए का पिज्जा खाएँगे? वैरायटी मिल रही है चार सौ में। तो ये कोरिलेशन होता है बच्चों, जब जब स्टॉक मार्केट बढ़ेगा गोल्ड गिरेगा। समझ में आई बात कि नहीं? समझ में आई बात? खबर आ गई आपके पास फरवरी के महीने में कि बिजनेस कम्युनिटी के लिए बजट में बहुत अच्छी बातें आने वाली हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट लोन पे बहुत गिरने वाला है। गवर्नमेंट बिजनेसेस को प्रमोट करने की पॉलिसी ला रही है, स्ट्रीट वेंडर्स एंड ऑल को। तो आप अब अपना सुनहरा समय देख रहे हैं कि गवर्नमेंट फेवरेबल होगी बिजनेसमैन के लिए तो बिजनेसमैन की कमाई बढ़ेगी, इंडिविजुअल बिजनेसमैन बढ़ेगा तो भाई कॉर्पोरेट भी बढ़ेगा। मोहल्ले में दुकानों में सामान जब आएगा तो बड़ी बड़ी कंपनी से आएगा ना, तो जब मोहल्ले में डिमांड बढ़ी सामान की, शॉपकीपर की दुकान पे डिमांड बढ़ी, शॉपकीपर डिमांड बढ़ाएगा कॉर्पोरेट्स में जाके कि भाई और सामान भेजो हमको, तो कॉर्पोरेट्स का प्रॉफिट बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा तो डिविडेंड ज्यादा बांटने की वो लोग उम्मीद लगा के बैठे हैं जिनके पास शेयर नहीं है, या जिनके पास है वो भी कि भाई डिविडेंड हमको ज्यादा मिलेगा। अब मेरे पास सो कॉल्ड अमेजॉन प्राइम का शेयर है, मान लीजिए नेटफ्लिक्स का है, जी फाइव का है, और अब आने वाले समय में लोग केबल कम देखते हैं और ये जो वेब सीरीज या क्या बोलते हैं उसको ओटीटी प्लेटफॉर्म, ये ज्यादा देख रहे हैं। तो मैंने इन कंपनीज का शेयर खरीद लिया, टाइम्स नाउ का, टाइम्स व्यू वगैरह वगैरह कंपनीज हैं, क्योंकि मेरे को पता है कि इसकी डिमांड आने वाले टाइम में बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? क्योंकि भाई मूवी थिएटर में जाना, मूवी टिकट तो आप खरीद लेते हैं, साढ़े पांच सौ की एक बाल्टी पॉपकॉर्न, वो बड़ा महँगा पड़ता है। प्लस लोगों के पास टाइम नहीं है तो वो अपने घर में ही ओटीटी प्लेटफॉर्म ज्यादा चलाना चाहते हैं। अब ओटीटी प्लेटफॉर्म की इंडिया में दस कंपनीज हैं और ये सारी कंपनीज आपको नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम वीडियो वगैरह वगैरह अच्छे से अच्छे कॉम्पिटेटिव रेट में देते हैं। तो मैं इनका शेयर खरीदूँगा क्योंकि इनकी सर्विसेज खरीदने वाले 141 करोड़ में कम से कम 10 करोड़ लोग हैं। तो जब मेरे जैसे ने इस कंपनी का शेयर खरीदा What it clear? और कल को जब इस कंपनी को प्रॉफिट होगा तो इनसे हमें डिविडेंड मिलने की उम्मीद ज्यादा होगी, और आपके पास इस कंपनी का शेयर नहीं है। अब जब आप इस कंपनी का शेयर हमसे लेने आओगे तो I sell you at a high price और लो प्राइस? High price. चार लोग ने खरीदा, मैंने भी खरीद लिया, बढ़ेगा तो बेच लूँगा। ये स्पेक्यूलेशन होता है चिल्ड्रन। और एनालिसिस करके खरीदा तो investment. Do not put all your eggs in one basket. What you should do? Diversify. Pharmaceutical में भी पैसा लगाइए, डिफेंस में भी लगाइए, IT में भी लगाइए, ऑटोमोबाइल, यस, हाँ, रेलवे में, आईआरसीटीसी में आने वाले टाइम में बहुत फायदा है।
रेलवे।
वंदे भारत ट्रेन या हो सकता है दस साल बाद आपको इंडिया में वंदे भारत और तेजस ही नजर आएगी, दूसरी कोई ट्रेन आएगी नहीं सर। फिर फॉरेन टूरिस्ट इंडिया में बहुत आना चाहेंगे, क्योंकि भाई कोई भी फॉरेनर पंद्रह घंटे की ट्रेन की जर्नी नहीं करना चाहता। पहले तो एक ही ट्रैक पे हिंदुस्तान पे मालगाड़ी भी चलती थी और पैसेंजर ट्रेन भी चलती थी, बट अब हावड़ा दिल्ली चंडीगढ़ वाला जो रूट मोस्ट बिजी है नॉर्दर्न रेलवेज का चल रहा है, एक अलग से ट्रैक लेकर दिया गया है। अब गुड्स ट्रेन मालगाड़ी सिर्फ उसी पे चल रही है, तो दूसरे ट्रैक्स पे ट्रैफिक कम है। अब गवर्नमेंट कह रही है कि भाई पंद्रह घंटे लगते हैं एक पर्टिकुलर डेस्टिनेशन से दूसरे डेस्टिनेशन में जाने में। वंदे भारत यही डिस्टेंस कितने आवर्स में कवर करेगी? नाइन आवर्स में। गवर्नमेंट ने कंपनी खोल दी वंदे भारत पब्लिक लिमिटेड, और इस कंपनी के शेयर जो लोग खरीदेंगे उनका पैसा वंदे भारत की मैन्युफैक्चरिंग में खर्च होगा। तो कल को भाई वंदे भारत की बुकिंग ज्यादा होगी ट्रेन के टिकट की, इनका प्रॉफिट बढ़ेगा, सो कॉल्ड डिविडेंड ज्यादा मिलेगा। फिर आप मेरे पास आएँगे, सर वो वंदे भारत का शेयर आप बेचना चाहते हैं क्या? मैंने कहा हाँ, फेस वैल्यू सौ रुपए थी, कंपनी ने हमको ग्यारह सौ पचास में दिया था, तीन साल पहले हमने लिया था, लाओ पैंतालीस सौ रुपए दो तुमको बेचेंगे। तो हमने लगभग तीन गुना से ज्यादा पैसा कमा लिया। अंडरस्टैंडिंग और not? But फायदा उसी को होता है बच्चों जो फर्स्ट मूवर होता है। कौन होता है? फर्स्ट मूवर। देर से इन्वेस्ट करेंगे तो आपने समझ लीजिए, बस वैसा ही है कि कचौड़ी छन के निकली तुरंत तुरंत खा लो तो टेस्ट is different. जहाँ दो घंटा आपने उसको रख दिया तो टेस्ट वुड चेंज। मैकडोनल्ड में जाके बर्गर खाइए the taste is different, but घर में जब आप उसको पैक करा के लाते हैं the test is different. इसको फूड इंडस्ट्री में शेल्फ लाइफ बोलते हैं। Remaining invested for long term, आपकी पॉसिबिलिटी प्रोबेबिलिटी लॉस की तो कम करता ही करता है चिल्ड्रन, गेन की प्रोबेबिलिटी भी क्या कर देता है? कम कर देता है। क्यों? बहुत ज्यादा टाइम आपने पैसा लगा दिया। मैंने बताया ना कोविड टाइम पे I saw my investments giving me a return of 115%, now they have been reduced to 23%. तो उसी टाइम अगर मैंने बेच लिया होता तो 115% कमा लिया होता। बट सर बेच के आप करते क्या, फिर पैसा वहीं लगा देते, तो अल्टीमेटली कमाई तो गो डाउन टू बाईस तेईस परसेंट रह जाती है। पीपल are understanding और नॉट? तो कहीं पे मोहल्ले में नए प्लॉट्स बिकने स्टार्ट हुए, आपके पापा ने सबसे पहले पाँच प्लॉट खरीद लिए, तो दस साल बाद जितना पैसा वो कमाएँगे और कोई दूसरा नहीं कमा पाएगा। और जिसने दस साल बाद वहाँ प्लॉट खरीदा, अब कमाई का जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत कम हो चुका। बीस साल पहले किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज से इंजीनियरिंग कर लीजिए, जॉब्स वर there, but आज ऐसा होता है? आईआईटीएंस को तो जॉब मिलता है, बाकी सब बस हाथ ऐसे फैलाए रहते हैं।
समझे कि नहीं समझे? फर्स्ट मूवर एडवांटेज चल रहा है। सो समझ में आ गई कहानी सबको? चलिए। So investing in shares is risky, yes और no children? Simple as that. But no तब हो जाएगा when you have done extensive study. Isn't it necessary to have some expertise? Obviously true, yes. Won't a person with small amount to invest also like to diversify? Yes. आप डाइवर्सिफाई कर सकते हैं, बट इन दैट केस मान लीजिए टाटा का एक शेयर चौंतीस सौ छत्तीस रुपए का है और आपके पास कुल है ही दो हजार रुपए। तो बच्चों क्या आप एक भी शेयर खरीद सकते हैं? तो सर हम क्या करें? आप म्यूचुअल फंड खरीद सकते हैं। कैसे सर? छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूं, बाकी तो अगले लेक्चर में कवर करेंगे। कितने पैसे हैं आपके पास? दो हजार। आप जैसे एक हजार लोग मेरे पास चले आए, तो one two three four five six, one two three four five six, कितना हो गया बच्चों ये? ट्वेंटी लैक्स। कितना हो गया? ट्वेंटी लैक्स। बीस लाख रुपए में चौंतीस सौ छत्तीस रुपए वाले लगभग फाइव हंड्रेड एट्टी टू शेयर्स खरीदे जा सकते हैं। मान लीजिए छह महीने बाद ये प्राइस शेयर का बढ़ के हो गया फोर टू थ्री सिक्स। कितना हो गया? फोर टू थ्री सिक्स। और खरीदा कितने में था? Three four two six. It's a gain of how much children? आठ सौ रुपए का गेन है। आठ सौ रुपए का गेन आपने कितने रुपए के इन्वेस्टमेंट पे किया चिल्ड्रन? चौंतीस सौ छत्तीस। The percentage gain is what children? Twenty three percent gain कितने महीने में हुआ? छह महीने में। तो बारह महीने का जो गेन हुआ दैट इज फोर्टी सिक्स परसेंट। तो आज का दो हजार रुपए आफ्टर सिक्स मंथ्स कितना हो जाएगा? आंसर इज चौबीस सौ साठ। म्यूचुअल फंड इसी तरह से काम करते हैं बच्चों। एक्सटेंसिव स्टडी मैं आपको अगले लेक्चर में दूंगा। तो अगर आपके पास पैसे कम है और डायरेक्टली आप शेयर नहीं खरीद सकते, तो आप ढेर सारे लोगों के साथ मिलके शेयर खरीद लीजिए या मिलके इन्वेस्ट करिए। तो मैं आपके बिहाफ पे ढेर सारे लोगों का पैसा, लोगों के बिहाफ पे सबका पैसा इन्वेस्ट करूंगा मार्केट में। जो गेन होगा थोड़ा सा पैसा खुद रखूंगा, वेरी नॉमिनल दो ढाई परसेंट चिल्ड्रन, बाकी आपको दे दूंगा। तो those who can not invest in shares directly, they have a fear कि भाई पैसा कैसे इन्वेस्ट करें, समझ में नहीं आ रहा, और हमारे पास तो पैसे इतने कम हैं, हम तो एक भी नहीं खरीद सकते, तो इस रूट के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आपको जाना है अपने घर से स्कूल, बट कार से जाना बहुत महंगा है, तो सस्ती प्राइस में बस में बैठ के चले जाइए। उसी स्पीड से ट्रैवल करेंगे लगभग। कार भी भाई लोकल ट्रैफिक में तीस चालीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है, बस भी इतना चलती है। स्कूल तक पहुंच भी जाएंगे, कैब से जाएंगे चार सौ रुपए लगेगा, बस से जाएंगे चालीस रुपए लगेगा। What is good?
तो अपनी पर्सनल कार से जाना is direct investment in share पैसा भी चाहिए, रिस्क भी है, कार भिड़ गई गए काम से। बट बस में बैठे हैं, पीछे बैठे थे, भिड़ गई आगे से तो कोई रिस्क नहीं है। तो सबसे आसान अच्छा सस्ता, सुंदर, टिकाऊ तरीका क्या होता है? म्यूचुअल फंड अगर आपको डायरेक्ट इन्वेस्ट करने में कुछ लगता है डर तो। Okay so children mutual fund के बारे में हम अपने अगले लेक्चर में स्टार्ट करेंगे। समझ में आ गया? द वाइडर स्पेक्ट्रम तो आई होप सो स्टॉक्स के बारे में जानकारी, ज्ञान सबको क्लियर हो गया। पक्का? तो आज की सेवाएँ यहीं समाप्त होती हैं। एक म्यूचुअल फंड का रिव्यू आपको दिखा देता हूँ।